आप भारतीय जनता पार्टी के ही विधायक के खिलाफ हैं।
हम भाजपा के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कोई विधायक या ऐसा करेगा तो निश्चित रूप से उसके खिलाफ आवाज़ उठाने का हमारा दायित्व बनता है।
हम्म। तो मदन कौशिक जी सही से चलें, ये आप कहना चाह रहे हैं, सही से चलें, सही नहीं चल रहे हैं।
बिल्कुल।
इसके पहले वो प्रदेश अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के, अब वो प्रदेश अध्यक्ष नहीं है। पहले कैबिनेट मिनिस्टर भी थे, अब वो कैबिनेट मिनिस्टर भी नहीं है। तो अब जो है भाई पहले नहीं बोला गया, अभी बोला जा रहा है, क्योंकि अब वो ये माना जा रहा है कि कहीं हम्म।
घटनाक्रम अब हुआ है ना, क्या है क्या नहीं है ये महत्व नहीं, ना होते तो भी बोला जाता।
तो ऐसा क्या हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के अधिकतर विधायक अखाड़ों अखाड़े हों या संत समाज हो या इन लोग की जमीन को खुर्द बुर्द करने का काम कर रहे हैं।
अगर भारतीय जनता पार्टी का विधायक ये कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग इसके जवाब दें।
हम्म।
मैं उनका प्रवक्ता तो हूँ नहीं सकते।
अखाड़ों में भी अलग राजनीति होती है,
हाँ, अखाड़ों की एक अलग अपनी राजनीति है, राजनीति हर जगह, बिल्कुल।
राजनीति है, राजनीति हर जगह है। वो धर्म की बात करें या राजनीति अलग है। कई बार लोग राजनीति में धर्म को लेकर के आते हैं, लेकिन धर्म में भी अलग राजनीति है।
धर्म की अलग राजनीति।
स्क्रीन पर दिख रहा ये लेटर जिसपे साफ तौर पर लिखा है श्री पंचायती अखाड़ा बड़ा उदासीन निर्वाण। इस लेटर में पूरा स्टेटमेंट अगर आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मामला कुछ बड़ा है। मामला Haridwar का है, मामला संत से जुड़ा है, मामला अखाड़ों से जुड़ा है, जिसमें साफ तौर पर लिखा है कि महोदय अत्यंत खेद और चिंता का विषय है कि अखाड़े की भूमि पर कुछ भूमाफियाओं की कुदृष्टि पड़ी है और ये भूमाफिया बाहुबली इस महान ऐतिहासिक संत परंपरा के आर्थिक आधार को नष्ट करने पर तुले हुए हैं। आपके संज्ञान में लाना है कि भू संपत्ति क्रय विक्रय अखाड़े की परंपरा नहीं है। अखाड़े में श्री सत पंच परमेश्वर सर्वोच्च है। इस लेटर में साफ तौर पर देख रहे हैं, लेटर लिखा किसको गया है? लेटर लिखा गया है सेवा में श्री नरेंद्र मोदी जी, माननीय प्रधानमंत्री भारत सरकार। तो आखिर ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि एक अखाड़े को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को एक लेटर लिखना पड़ गया, वो भी किसी भाजपा के ही विधायक के खिलाफ। तो इस विषय पर पूरी चर्चा हम करेंगे। हमारे साथ हैं Swami Rupendra Prakash Ji Maharaj, और आपसे यही जानना हमें, पहली बात तो यह है कि चूंकि अखाड़े अखाड़े जितने भी हैं, प्राचीन अवधूत मंडल आश्रम के आप पीठाधीश्वर हैं, तो इन सब चीजों का जो उद्देश्य है, जो अखाड़ों का उद्देश्य है, वो उद्देश्य क्या है?
जो अखाड़े हैं उन अखाड़ों का उद्देश्य देश, धर्म और संस्कृति का जो प्रचार प्रसार का कार्य है वो अखाड़े करते रहे हैं।
जी।
हमारे यहाँ पर बहुत बड़ा ऐतिहासिक कुंभ का आयोजन होता है। देश भर में चार स्थानों पर कुंभ होते हैं।
जी।
उन कुंभ क्षेत्रों में हमारे तेरह अखाड़े कुंभ का आयोजन करते हैं, जिसमें पूरे भारतवर्ष से श्रद्धालु आते हैं और वहाँ पर हिंदू सभ्यता और संस्कृति को जानने का अवसर मिलता है।
जी।
ये अखाड़े इस देश की धरोहर है और संतों का काम उस धरोहर को संरक्षित रखने का है। हम सब लोग उसके संरक्षण के लिए जो भी प्रयास होते हैं वो करते हैं और हमारे वहाँ पर रहने वाला संत समाज लगातार पूरे देश में भ्रमण करते हैं।
जी।
भ्रमण के माध्यम से हिंदू समाज को धर्म की जानकारी देने का काम करते हैं। वो गांव-गांव जाते हैं। बारह वर्ष तक हमारी जो भ्रमणशील जमात है अखाड़े की, वो घूमती रहती है, गांव-गांव जाती है, लोगों को धर्म के बारे में बताती है। तो ये केवल केंद्र मात्र नहीं है, ज़मीन का टुकड़ा मात्र नहीं है, ये हमारे पूर्वज, हमारे संतों की एक धरोहर है, जिसको सुरक्षित और संरक्षित रखने का काम हम सबका दायित्व है।
जी आ, जब मैंने सोशल मीडिया पे आपको देखा तो आप कई बार लगातार आप इस बात पे लैंड जिहाद की बात करते हैं, आप लव जिहाद की बात करते हैं, आप हिंदुत्व की बात करते हैं, हिंदू धर्म की बात करते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी क्या आप लोग लेकर के चल रहे हैं?
निश्चित रूप से जो संत का जीवन है, हमारा जो जीवन है वो समाज के लिए है। समाज सुरक्षित रहेगा, संस्कारित रहेगा, समाज में अच्छी चीज़ें होगी तो समाज की जिम्मेदारी का दायित्व संतों का है।
हम्म।
तो समाज में जो विकृति आती है उसको दूर करने के लिए भी हम सब प्रयास करते हैं। गलत चीज़ों के लिए हम आवाज़ उठाते हैं। जो भी संकट इस देश में आते हैं उसके लिए संत आगे आते हैं और उस लड़ाई को अपनी लड़ाई मानकर लड़ते हैं।
हम्म।
हमेशा से इतिहास रहा है, संतों ने गोरक्षा के लिए अपने प्राण दिए हैं, देश की आज़ादी के लिए बहुत बड़ा योगदान संतों ने दिया है। और देश की आज़ादी के बाद भी देश कैसे सुरक्षित रहे, कैसे संस्कारित रहे, कैसे हमारी जो युवा पीढ़ी है वो विभिन्न प्रकार की कुरीतियों की भेंट न चढ़े, ये सब काम हम लोग लगातार करते रहते हैं। देवभूमि में जिस प्रकार का ये संकट एक लैंड जिहाद के माध्यम से हमारी संपत्तियों को कब्जा करने का काम ऐसे जिहादियों ने किया है, उसके खिलाफ हम सब संतों ने मुखर होकर आवाज़ उठाई है।
जी।
तो ये हम सब का दायित्व है और समाज में के सहयोग से ये सब काम हम करते रहते हैं।
अब आता हूँ उस विषय पर जिस विषय को लेकर के काफ़ी बड़ा ही अलग बिल्कुल माहौल क्रिएट हुआ कि ये सारी चीज़ें, हम संस्कृति की बात करें, हम हिंदुत्व की बात करें, ये सारी चीज़ें भारतीय जनता पार्टी का भी एजेंडा होता है और कहीं ना कहीं संत समाज भारतीय जनता पार्टी को एक तरीके से सपोर्ट करता है और नज़र भी आता है, क्योंकि सारे विषय सेम रहते हैं। तो आप भारतीय जनता पार्टी के ही विधायक के खिलाफ हैं?
मैं भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ नहीं हूँ।
हाँ।
भारतीय जनता पार्टी का जो वैचारिक अधिष्ठान है वो इस देश की सभ्यता और संस्कृति के संरक्षण संवर्धन की बात करते हैं, वो पूज्य संतों के सम्मान की बात करते हैं।
जी।
हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आप देखेंगे कि वो Uttarakhand में आते हैं तो भगवान केदारनाथ के दर्शन के लिए जाते हैं, बद्रीनाथ जी जाते हैं।
केदारनाथ। जी।
वो मध्य प्रदेश में जाते हैं तो उज्जैन महाकाल के दर्शन जाते हैं, उत्तर प्रदेश जाते हैं तो काशी विश्वनाथ के दर्शन करने के लिए जाते हैं, भगवान राम के मंदिर के दर्शन करने के लिए जाते हैं। और दर्शन मात्र ही नहीं, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश या Uttarakhand में जो ये चार धाम योजना है, उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है, उन्होंने वो एक एक जानकारी लेते हैं कि कैसे जो हमारे हिंदू समाज के धरोहर है, इस देश की धरोहर है, वो कैसे सुरक्षित और संरक्षित रहे, कैसे उसका पुनरुद्धार हो, वो दिन रात इसकी चिंता करते हैं।
हम्म।
लेकिन हमारे विधायक जी ने जिस प्रकार से अखाड़े में और अनेकों आश्रमों में उन्होंने इंटरफेयर करके ये बहुत बड़ा गंभीर मुद्दा जिसको हम लोगों ने चर्चा की, तो इसलिए हमें चिंता हुई। हम भाजपा के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कोई विधायक या ऐसा करेगा तो निश्चित रूप से उसके खिलाफ आवाज़ उठाने का हमारा दायित्व बनता है।
हम्म।
हम किसी के पिछलग्गू नहीं हैं, लेकिन हम जिस अखाड़े के महामंडलेश्वर है, जो हमारी जवाबदेही है, तो उस अन्याय होगा तो हम लोग उसमें बोलेंगे।
जी। जी। हम्म।
तो निश्चित रूप से जो देश एक दिशा बदलने का काम हमारे प्रधानमंत्री कर रहे हैं, तो बाकी जो राजनीतिक लोग हैं वो भी उस दिशा में चले, ये भी संतों का प्रयास है।
जी। तो मतलब आपने ये भी सोच लिया है कि मदन कौशिक जी, मैं सीधा नाम ले ले रहा हूँ चूँकि आपने कहा कि आपके विधायक मतलब Haridwar के विधायक मदन कौशिक जी हैं, तो मदन कौशिक जी सही से चलें, ये आप कहना चाह रहे हैं, सही से चलें, सही नहीं चल रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए जनप्रतिनिधि का जो दायित्व है, Haridwar एक आध्यात्मिक राजधानी है पूरे विश्व की।
हम्म।
हिंदू समाज माँ गंगा के प्रति श्रद्धा रखता है और Haridwar में आता है, और Haridwar में उनके स्थान निवास होते हैं, आश्रम, अखाड़े, मठ, मंदिर।
जी।
इनको सुरक्षित और संरक्षित रखने का काम भी हम संतों के साथ साथ जनप्रतिनिधि का भी है, उनकी समस्याओं का निराकरण करना।
हम्म।
लेकिन अगर जनप्रतिनिधि खुद समस्या बन जाएंगे तो वो समस्या का निराकरण कैसे करेंगे?
तो क्या क्या ये समस्या अभी शुरू हुई है या पहले से है?
समस्याएं बहुत दिन से चल रही थी, अनेकों आश्रम अखाड़ों में समस्याएं थी, लेकिन ये पहली, क्योंकि ये अखाड़े का मामला था, अखाड़ा एक बहुत बड़ी संस्था होती है, देश भर में तेरह अखाड़े हैं, अखाड़े के करोड़ों अनुयायी हैं।
हम्म। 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 जी।
आप देखते होंगे जब कुंभ का आयोजन होता है, पिछले विगत कुंभ में स्वयं प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री जी भी कुंभ में आए, तो इसका महत्व आप समझ सकते हैं।
जी। जी।
देश विदेश से लोग आते हैं। अगर अखाड़े का अस्तित्व समाप्त हो गया तो ये हमारी एक धरोहर समाप्त हो जाएगी।
हम्म।
इसलिए हमारी आवाज़ उठाना ये जायज़ था और हमने केवल आवाज़ नहीं उठाई, हमने उनको दिशा निर्देशित किया कि अखाड़े और संतों की राजनीति में जनप्रतिनिधि को नहीं पड़ना चाहिए। अगर आप समस्या का हल नहीं कर सकते, हाँ, अखाड़ों की एक अलग अपनी राजनीति है, राजनीति हर जगह, बिल्कुल
अखाड़ों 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 में भी अलग राजनीति होती है। राजनीति है, राजनीति हर जगह है। वो धर्म की बात करें या राजनीति अलग है। कई बार लोग राजनीति में धर्म को लेकर के आते हैं, लेकिन धर्म में भी अलग राजनीति है।
धर्म की अलग राजनीति है, वो अखाड़ों की इंटरनल चीज़ें हैं, उसमें आपको नहीं पड़ना चाहिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन उन्होंने जो रोल निभाया उसके कारण संत,
नहीं तो किसी का समर्थन कर देना, समर्थन कर देने से आप कह रहे हैं कि राजनीति में, राजनीति मतलब वो इंटरफेयर कर रहे हैं, प्रॉब्लम में बीच में आ रहे हैं, या वास्तव में जमीन को लेकर के ही मामला है?
देखिए जिस प्रकार से हमने एक सूची जारी की,
जी।
उस सूची को आप देखेंगे 120 पेजों की सूची है वो, उसमें 80% आश्रम और अखाड़ों की ज़मीनें हैं जो उनको ली गई, कैसे ली गई, क्या व्यापार हुआ है, क्या सौदा हुआ है, वो तो जांच का विषय है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
वो हमने जांच के लिए गृह मंत्री को भेजी गई है, तो वो जांच होगी उसमें।
हम्म।
लेकिन जो अखाड़े का निर्णय है, हमारे जो पंच होते हैं अखाड़े के, जो निर्णय करते हैं, हम सबको मान्य होता है। और उसमें कोई बाहरी व्यक्ति आकर कहे कि मैं इसके साथ हूँ या मैं इसके साथ खड़ा रहूँगा, ये संभव नहीं है।
हम्म। अच्छा, एक अभी 2022 का जो इलेक्शन है अभी बीता है, और इसके पहले वो प्रदेश अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के, अब वो प्रदेश अध्यक्ष नहीं है, पहले कैबिनेट मिनिस्टर भी थे, अब वो कैबिनेट मिनिस्टर भी नहीं है। तो ये कारण भी हो सकता है चूंकि अब वो, चूंकि अब किसी पद पर नहीं है, तो अब जो है भाई पहले नहीं बोला गया, अभी बोला जा रहा है, क्योंकि अब वो ये माना जा रहा है कि कहीं हम्म।
घटनाक्रम अब हुआ है ना, घटनाक्रम उस समय होता, उस समय बोला जाता।
जी।
कोई दबाव में या कोई हम ऐसा नहीं है या कोई उनका अहित चाहते हैं।
ठीक।
घटनाक्रम जो कि अब हुआ है तो अब बोला गया, क्या है क्या नहीं है ये महत्व नहीं, ना होते तो भी बोला जाता,
हम्म। और होते तो भी बोला जाता।
होते तो भी बोला जाता।
अच्छा, लेकिन ऐसा क्या है, क्योंकि ऋषिकेश में भी ये मामला उठा कि विधायक जो है अखाड़ों की ज़मीन, संतों की ज़मीन को कहीं ना कहीं वहाँ भी इंटरफेयर कर रहे हैं। तो ऐसा क्या हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के अधिकतर विधायक अखाड़ों अखाड़े हों या संत समाज हो या इन लोग की ज़मीन को खुर्द-बुर्द करने का काम कर रहे हैं, जबकि भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं के ऊपर ये आरोप लग रहे हैं।
देखिए ऋषिकेश की तो मुझे जानकारी नहीं है,
जी।
अगर भारतीय जनता पार्टी का विधायक ये कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग इसके जवाब दें।
हम्म।
मैं उनका प्रवक्ता तो हूँ नहीं, वो तो वही बताएंगे।
जी। जी।
लेकिन क्योंकि हम सब लोग हिंदुत्व के नाते भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करते हैं और धर्म के जिन मुद्दों पर भाजपा का स्पष्ट रुख होता है तो हमारी अपेक्षाएं भी उनसे ही हैं।
हम्म, बिल्कुल।
और हमारी अपेक्षा के साथ साथ जो आम जनमानस है, जो आम हिंदू है, वो भी चाहता है कि भारतीय जनता पार्टी का नेता, वो जनप्रतिनिधि हो, चाहे सामान्य नेता हो, चाहे वो सांसद हो, चाहे मुख्यमंत्री हो, उनसे ही अपेक्षा करते कि धर्म और हिंदुत्व के मुद्दे पर ये हमारी सहायता करेंगे, हमारे साथ खड़े होंगे।
जी।
इसीलिए उनसे ज़्यादा अपेक्षा होती है। बाकी लोग तो सब कैसे हैं वो आप सबको पता ही है।
हम्म।
इसीलिए कोई इस प्रकार की घटना होती है, वो पद पर है या नहीं है, इसका कोई महत्व नहीं है।
हम्म।
आज विधायक है, कल को नहीं होंगे या और पद होगा, वो अलग मामला है।
हम्म।
लेकिन घटनाक्रम आज हुआ तो आज बोला गया।
बिल्कुल। अच्छा, ये, अ, ये जो मामले हैं या इस तरीके के जो खुर्द-बुर्द करने की जो पूरी बातें हैं, ये सिर्फ और सिर्फ इस समय, अ, भाई माननीय विधायक के ऊपर ही आरोप है या अन्य जो लोग हैं, जनप्रतिनिधि हैं, सांसद या और भी कोई लोग इन्वॉल्व हैं इसके अंदर?
नहीं, अखाड़े
और किसी का संरक्षण तो नहीं है उसके अंदर?
अखाड़े को लेकर केवल इनकी भूमिका उसमें नजर आई, इसलिए अखाड़े ने इनको हिदायत दी कि आप अखाड़े के इसमें इंटरफेयर ना करें।
जी। और अगर वो फिर भी नहीं ऐसा मानते हैं, नहीं करते हैं और वो अपना काम जिस तरीके से पहले कर रहे थे वैसे ही करते आ रहे हैं, तो फिर क्या अखाड़े का, चूंकि आपने बोला सिर्फ पंच परमेश्वर का ही सब, सब डिसीजन होता है, सर्वोच्च डिसीजन होता है, सर्वोच्च फैसला वही होता है, निर्णायक भूमिका आपकी रहेगी, तो उस कंडीशन में फिर आप लोगों का क्या अगला एक्शन होगा?
अखाड़ा जो भी निर्णय लेगा हम सब उससे मानेंगे। अखाड़ा जो भी तय करेगा, अखाड़ा कहेगा कि बहिष्कार करना है, अखाड़ा कहेगा ज्ञापन देना है,
हम्म।
जो भी अखाड़ा का हमारा एक संविधान है, हमारे अखाड़े की एक बॉडी है जो ये सब निर्णय लेती है, अगर वो निर्णय लेगी, जो भी निर्णय लेगी, हम सब लोग उनके साथ हैं।
निर्णय। हम्म। ठीक है। तो, अ, दोस्तों, मुझे लगता है कि आपको सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। कुछ समय पहले वर्त यहाँ के जो विधायक हैं मदन कौशिक जी, मदन कौशिक जी के ऊपर आरोप लगा कि वो अखाड़ों की भूमि को खुर्द-बुर्द करने का काम कर रहे हैं, करोड़ों की संपत्ति है, हजारों करोड़ों की संपत्ति है जिसके अंदर इंटरफेयर कर रहे हैं, उनको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं तो भारतीय जनता पार्टी की परंपरा जो है उस परंपरा को निभाते हुए अगर वो सही तरीके से चलेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। संत समाज का पूरा स्टेटमेंट वही। Swami Rupendra Prakash ji हमारे साथ, वो उन्होंने पूरी बात खुल करके बताई कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो शायद उनको नहीं करनी चाहिए। एक तरीके से हिदायत भी था, अगर वो हिदायत नहीं मानते हैं तो शायद उनके खिलाफ और भी कड़ा एक्शन हो सकता है। अन्य विषयों को लेकर के भी हम चर्चा करेंगे। जिस तरीके से आप खुले तौर पर जिहाद, लैंड, लैंड जिहाद के लेकर, लेकर के आप बात करते हैं, आप लव जिहाद की बात करते हैं, आप हिंदुत्व की बात करते हैं, उसको लेकर के भी दोस्तों हम पूरी तरह पे, पूरी, अ, तरीके से चर्चा करेंगे।
आज की बात सुनकर के, समझ करके आपको क्या लगता है, क्या मामला है पूरा? इस मामले को लेकर के जो भी कुछ आपके मन में कुछ सुझाव आता है, कोई समझ में आता है, वो आप कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दीजिए। तमाम विषय को लेकर के हम आपसे मिलते रहेंगे, देखते रहिए the Newswala network. आपने जो समय दिया हमें उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।